OnePlus एक ऐसी कंपनी है जिसका मोटो है कि वो आपको कम प्रैस के अंदर देंगे जबरदस्ट फ्लैक्शिप फोन्स अज स्लाम अलेकुम मेरे अजीज अंबतों मेरा नाम है साध और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा क्या OnePlus की कंपनी ने अपने नए फून OnePlus 5T के साथ ये वादा पूरा किया है या वो अपने इस मोटो से पीछे हट चुके हैं OnePlus एक ऐसी कंपनी है जिसे मैं बहुत पहले से फॉलो कर रहा हूं शुरू मैं आपको जब OnePlus का कोई डिवाइस करीदना होता था तो आपको एक invite बेशनी पड़ती थी जिसके थूरू आप ये mobile phones करीच सकते थे या आपको वो मिल सकता था आप बब्लिक लिए जब रिलीस नही मार्केट के उपर कबजा कर लिया हो जो लोगों के पास भी थोड़ा सा ज्यादा बजट होता था और वो अच्छा फून लेना चाते थे तो वो OnePlus की तरफ चले जाते थे अब OnePlus 5 जो है पिछले साल थोड़े अर्से पहले ही रिलीस किया गया था OnePlus कंपनी की तरफ से OnePlus वही नहीं है मगर एक छोटिंग अपनी है और लिम्टेट फोन जो है वो प्रिड्यूस करती है मगर जब OnePlus 5 इसने रिलीस किया तो इसने एक मार्केट के उपर जैसे बहुत सक्सेस हासल की OnePlus 3D के बाद से जब ये एशिया के अंदर फोन आये तो इसने काफी सक्सेस हासल की और ये और दोनों कैमरा साइट पर आप जो है वो फोटो अच्छी नहीं ले पाते थे सेकेंड जो क्यूरी लोगों की थी वो इसके बटन और बैजल के ऊपर लोगों के दिल चाहता थे कि उनको फून मिले बैजल है और साथ में जो है अब ये हो चुका स्टाइल पुराना हालांक इसके demand के चलते ही OnePlus ने एक नया phone release किया है OnePlus 5T के नाम से जैसे iPhone S series निकालता है अपने phone का अगला version उसी तरह OnePlus निकालता है अपना T version जो पिछले version की improvement होती है OnePlus 5 और 5T में थोड़ी से differences हैं जो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ OnePlus 5T के अंदर आपको मिलेंगे dual camera पिछले phone की तरह ही मगर इसके अंदर आपको मिलेगा 16 megapixel का एक 20 megapixel का अब 20 megapixel और 16 megapixel के camera अगर सही टाइम पर सही तरह तरह इस्तमाल हो तो dual camera का आपको फाइदा भी हो अब इनकी जो नया OSS शायद का नाम Oxygen है अगर वो इसे सही तरह cameras को optimize कर लिए अपनी camera app में तो यह दे सकते हैं हमें काफी अच्छी photos इसके साथ साथ आपको मिलेगा front facing camera 16 megapixel का है शायद और आपको इसमें मिलेगी अच्छी selfies इसके इस बात जो सबसे बड़ा चींज देखने को हमें मिला है spoon के अंदर वो है इसकी screen अब आपको देखने को मिलेगा कोई home button नहीं OnePlus की device के ऊपर कोई button नहीं है सारी screen है 18 ratio 9 वाला है इसके अंदर आपको screen देखने को मिलती है I guess 18 ratio 9 वाली screen है इसके अंदर आपको देखी है 1080p display है और home button को कहा दिये गया है खुदाफ़ेज अब इसके अंदर आपको basically मिलेगी S8 जैसी screen जिसके अंदर आपको मिलेगा display थोड़ा सा लंबा और काफी चीजों को अभी optimize होना पड़ा है screen के लिए अभी इस ratio के अंदर ही optimization नहीं होई थी तो different ratio वाली screens आती जा रही है और apps और developers के दमाग हो चुके हैं खराब और उनको अपनी सारी apps को different ratio के size के साथ जो है optimize करने पड़ नहीं है अपनी app इसी तरह OnePlus में भी कर दी अपनी screen की ratio change और 18 ratio 9 के अंदर आपको मिलता है यह नया smartphone इसके internal की बात के लिए तो आपको मिलेगा snapdragon का processor और इसके अंदर आपको मिलेगा Qualcomm snapdragon 835 जो के पाया जाता है I guess S8 के अंदर और Note 8 के अंदर भी मिखल में यही processor है एक downside देखने को हमें यह मिल रही है कि इसके अंदर आपको मिलेगा Android 7.1.1 मैं चाहता था कि यह release किया जाए Android 8 के साथ मगर खैर अब उनका यही कहना है कि Android एक अच्छा software है उसके साथ इतना है उसके पर custom काम करने की जुरूद नहीं है अपने launch के अंदर उनने का था मगर उनका जो oxygen OS है उसने थोड़ा बहुत जो है जो कमी रह गी थी या कमी या बेशी Android सिस्टम के अंदर उसको पूरा किया है जैसे के apps को आप जब एक touch में उसको साही कर सकते हैं इस तरह के कुछ चोड़ इमोटे features नहीं है जिसे Android जो है थोड़ा सा और बेतर बन गया है इसके साथ आपको वही अलमूनियम की body मिलेगी इसके अंदर आपको मिलेगी 3300 मिलियंपेर की battery जो के मुझे थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है साथ में आपको मिलेगा इसके अंदर 128GB वाला model इसके अंदर आपको मिलेगी RGB RAM मेरे laptop की यार 4GB RAM है और 6GB RAM वाला आपको मिलेगा 64GB का version वाला phone इसके अंदर color आपको सिर्फ मिलने माला है midnight black और कोई और रंग बरंगा color आपको OnePlus 5T के अंदर नहीं देखने को मिलेगा I hope OnePlus 5T ने मैं कह सकता हूँ 500 EUR का जो अभी price tag देखने को में मिल रहा है जो के तक्रीबबन 600 $600 बनते है और पाकिस्तान में आ सकते है 70-75,000 और कुछ sites तो इसको 80 तक भेचेंगी मगर as a specs phone में देखे जाए as a power देखा जाए तो मैं कह सकता हूँ OnePlus 5T ने अपना वादा पूरा की है कम range इतनी ज़्यादा भी कम नहीं है मगर कम हैं दूसरे competitors है जो अब 1,000,000 के करीब पहुंच चुके हैं उस price range के अंदर हमें एक अच्छा smartphone देखने को दे रहे हैं और हमें अच्छा phone मिलेगा कम price के अंदर मेरे तो ख्याल में अब जब भी मैं अपना phone चेंज करूँ शायद OnePlus ही नूँ OnePlus 5T खरीच सकता हूँ अगर मेरा budget बने अगर मेरा mood बनेगा phone को चेंज करनेगा तो मैं OnePlus 5T की तरफ ही move करना चाहूँगा और देखते हैं आब आगे चलके कि फून किस तरह लोगों में पसंद आएगा अभी तो खैर इतना लोगों के अंदर आम नहीं हुआ अभी जैसे से market के अंदर आएगा इसके अंदर आपको और इसके बुराईया अचाहिया सब कुछ देखने को मिल जाएगा अगर हो सकेगा तो मैं आपके लिए इसके अंदर रव्यू अंबॉक्सिंग भी लाऊंगा अगर कोशिश करके तो अभी आप मेरी वीडियो देखते रहे हैं और और इंट्रेस्टिंग मैं आप वीडियो लाता रहूंगा आपके लिए इस तरह टेक्नालोजी की अच्छी और मज़दार वीडियो हमें आपके लिए बनाता रहूंगा आप लोग मेरी चैनल को लाइक करते हैं शेयर करते हैं और नीचे सिस्क्राइब कर लें अगर आपने मुझे सिस्क्राइब नहीं किया और नोटिफिकेशन बेल को ओन करना है ना बोलना क्योंके मैं ऐसी वीडि जिन्दाबाद